हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो गाइस आज हम यहाँ पर बात करने वाले हैं वानखेड़े स्टेडियम के Pitch Report के बारे में। तो बस Pitch Report के बारे में बात नहीं करेंगे, टी ट्वेंटी ओडीआई टेस्ट सभी के स्टैट्स के बारे में बात करेंगे। पिच यहाँ पर चेजिंग है, फ्लैट सरफेस है या फिर कैसा सरफेस है ये भी जानेंगे। साथ ही बॉलर्स हमारे कौन से काम आते हैं वो भी जानेंगे। तो चलिए विदाउट एनी डिले शुरू करते हैं और सबसे पहले यहाँ पर जानते हैं यहाँ की पिच के बारे में। तो यहाँ की पिच की अगर बात करूँ तो बैटिंग फ्रेंडली पिच है, फ्लैट और प्लेन सरफेस की वजह से आराम से यहाँ पर बैटर्स परफॉर्मेंस देते हैं और बाउंड्रीज भी कुछ ज़्यादा बड़ी नहीं है, तो यहाँ पर फोर और सिक्स लगते हुए नजर आते हैं। वहीं बॉलर्स की अगर मैं बात करूँ तो पेसर्स काफ़ी कमाल की विकेट निकालते हैं, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं यहाँ पर पेसर्स। स्पिनर्स उतना ज़्यादा कमाल नहीं कर पाते हैं। वहीं अगर बात करूँ नाइट मैचेस की तो नाइट मैचेस में यहाँ पर ड्यू फैक्टर काफ़ी क्रिटिकल रोल प्ले करता है और थोड़ी सी प्रॉब्लम आती है यहाँ पर गेम खेलने में। आगे अगर और बात करें यहाँ पर पिच के बारे में तो आप देखोगे टोटल यहाँ पर टी ट्वेंटी और आईपीएल के वन हंड्रेड फोर्टीन मैचेस खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट करने पर 53 जीते गए हैं, बैटिंग सेकंड करने पर 61 जीते गए हैं। और अगर पिचेस की मैं बात करूं, टोटल फाइव पिचेस है जिनका सरफेस यहाँ पर फ्लैट है, जो कि हमारे बैटर्स की काफ़ी हेल्प करती है। यहाँ पर जो फ्लैट पिचेस होती है ना, वहाँ पर बॉल सीधा बैट पर आती है और आराम से बाउंड्रीज लगाई जाती है, तो बैटर्स बहुत अच्छा परफॉर्म करते हैं और पेसर्स भी काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस देते हैं। वहीं ड्यू फैक्टर की वजह से, जैसे मैंने आपको बताया था कि नाइट मैचेस में ड्यू फैक्टर देखने को मिलता है, तो यहाँ पर चेजिंग काफ़ी अच्छी होती है, चेज करने वाली टीम यहाँ पर जीत जाती है मैचेस को। आगे बढ़ते हैं और अगर बात करूं मैं बाउंड्रीज की तो आप देखोगे मिनिमम यहाँ पर 57 मीटर्स की बाउंड्री है और मैक्सिमम है 75 मीटर्स। एंड देखोगे एक टाटा एंड है और एक है गारवेयर पवेलियन एंड, और ग्राउंड का साइज भी ज़्यादा बड़ा नहीं है, स्मॉल साइज का ग्राउंड है। आगे बढ़ते हैं और टेम्परेचर की अगर बात करूं, डे के टाइम पे 31 to 34 degree Celsius temperature रहता है। नाइट के टाइम पे आप देखोगे 30 to 26 degree Celsius temperature रहता है यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं और बेसिक इन्फॉर्मेशन जानते हैं ग्राउंड की थोड़ी सी। तो इस्टेब्लिश हुआ था ये ग्राउंड 1974 में और इसका नेम रखा गया था शेषराव कृष्णराव वानखेड़े जी के नेम पर। ऑनर की अगर बात करोगे तो मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन ऑनर है यहाँ की। और एंड्स तो हमने देख ही लिए थे, एक है टाटा एंड और एक है गारवेयर पवेलियन एंड। सरफेस की अगर बात करोगे तो ग्रास सरफेस है यहाँ का और कैपेसिटी देखोगे तो 33,108 स्पेक्टेटर्स यहाँ पर बैठकर क्रिकेट देख सकते हैं। और वहीं कंस्ट्रक्शन कॉस्ट की अगर मैं बात करूं तो 225 करोड़ रुपए लगे थे इस स्टेडियम के कंस्ट्रक्शन में। आगे बात करते हैं टी ट्वेंटी के स्टैट्स की, तो टोटल नाइन मैचेस खेले गए हैं। बैटिंग फर्स्ट करने पर चार जीते गए हैं, बैटिंग सेकंड करने पर पाँच जीते गए हैं। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 185 है, एवरेज सेकंड इनिंग स्कोर 174 है। तो देख सकते हो हाई स्कोरिंग मैचेस आपको देखने को मिलते हैं इस पिच पर। हाईएस्ट टोटल की बात करोगे तो इंडिया और वेस्ट इंडीज के मैच में बनाया गया था।
240 रन थ्री विकेट्स के नुकसान पर। लोएस्ट की अगर बात करोगे तो श्रीलंका वर्सेस इंडिया के मैच में बनाए गए थे 160 रन 10 विकेट्स के नुकसान पर। आगे बात करते हैं ओडीआई की, 28 मैचेस खेले गए हैं, 13 जीते हैं बैटिंग फर्स्ट ने, 15 जीते हैं बैटिंग सेकंड ने। एवरेज फर्स्ट इनिंग्स स्कोर 238 है, एवरेज सेकंड इनिंग्स स्कोर 201 है। हाईएस्ट देखोगे 438 बने हैं 4 विकेट्स के नुकसान पर साउथ अफ्रीका वर्सेस इंडिया के मैच में। और लोएस्ट देखोगे 79 बने हैं 10 विकेट्स के नुकसान पर India women versus Australia women के मैच में। आगे बात करते हैं टेस्ट मैचेस की, यहाँ पर 27 खेले गए हैं, टोटल 11 जीते हैं बैटिंग फर्स्ट करने पर और 8 जीते गए हैं बैटिंग सेकंड करने पर। एवरेज फर्स्ट इनिंग्स स्कोर 339 है, एवरेज सेकंड इनिंग्स स्कोर 335 है। हाईएस्ट आप देखोगे 631 बने हैं 10 विकेट्स के नुकसान पर इंडिया वर्सेस इंग्लैंड के मैच में। और लोएस्ट देखोगे तो 62 बने हैं 10 विकेट्स के नुकसान पर न्यूजीलैंड वर्सेस इंडिया के मैच में। आगे बढ़ते हैं आईपीएल की बात करते हैं। टोटल 105 मैच खेले गए हैं, बैटिंग फर्स्ट करने पर 49 जीते गए हैं, बैटिंग सेकंड करने पर 56 जीते गए हैं। एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 167 है, एवरेज सेकंड इनिंग स्कोर 157 है। और टोटल अगर हाईएस्ट की बात करोगे तो 235 बने हैं वन विकेट के नुकसान पर आरसीबी वर्सेस मुंबई के मैच में। और लोएस्ट देखोगे तो 67 बने हैं 10 विकेट्स के नुकसान पर केकेआर वर्सेस मुंबई के मैच में। तो गाइज ये थी वानखेड़े स्टेडियम की pitch report. अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना।